इस प्रेंड्स आज के वीडियो में सीखेंगे 5 साल की बेबी के लिए फ्रॉक बनाना जिसके लिए हम ने यह कंप्लीट किया है तो जिसके लिए 2 मिटर नैट और 2 मिटर लिया है यह हमारा बटरफ्लाई वाला नैट है आप काफी अच्छा है और इसमें बीट्स भी लगए हुए है गोल्डन कलर के और यह हमने अस्तर लिया है यह हमारा सांटन का अस्तर है काफी फिसलना अस्तर है वैसे तो यह लेकिन सांटन का ही यूज करना चाहिए अगर आप अच्छा वाला नैट यूज कर रहें सबसे पहले ट लेंगे इसको तो अगर बच्छी की हाइड जादा है तो आप टॉप पार्ट की जो लंबाई है उसे तेरह से चौधा इंच ले सकती है वह हाइड के हिसाप से लिया जाता है जैसे पांस साल की बच्छी का है तो मैंने ग्यारा इंच लिए दस तैयार रहेगा उसमें एक इ पड़ाई में चाहिएगा उतना कपड़ा लेकर बाकी के फैबरिक को कट कर देंगे अब यहां से सोल्डर ले लेते हैं हम सब चार इंच पर बच्छी थोड़ी पतली है अगर हेल्दी है तो आप पांच या सब चार ली जो शोड़ी सब पांच लीजिए अब यहां से हम कौलाई दे देंगे और यहां से गले के लिए दू इंच पर निशाद लगाएंगे गले की लंबाई के लिए हम साड़े तीन इंच पर निशान लगाएंगे और इस तारिके से अब इसमें से एक पार्ट को निकाल दूँगी, और हाँ से हम, कटिंग कर देंगे इसकी, तो यह मैंने कटिंग कर दी है, अब यहाँ से सेम मैं, 1.5 इंच लोगे पीछे के लिए, और 2 इंच रॉड़ाई में, और इसको भी कटिंग कर दूँगे, ये भी कट हो गया है ये आगे वाला पार्ट होगा और ये पीछे वाला तो दोनों पार्ट हो गए हैं कट अब इस तो कपड़े को बिछाएंगे हम सौरी यहां से दिखाया नहीं था जो कैमरा में था मैंने बहुत कोषिस की मैंने तो बहुत अच्छे तरीके से समझाया था कि कैसे हमें फोल्ड करना है लेकिन उसके लिए सौरी तो मैं आगली वीडियो में आपको समझा दूँगे कि इसे कैसे रखना है तो यहां से से निसान लगा देंगे और टॉप जो कमर वाला हिस्सा था वो मैंने टॉप पार्ट से ही इसको मेजर कर लिया था यहां से जैसे हम दोतिस अलवार के लिए कपड़ा रखते हैं उसी तरीके से हमने इसको रखा था अब हम इसको कट कर देंगे अब यह रखने के बाद में हम यहां से भी कट कर देंगे इसमें से जो कौना निकलेगा उसी को हम यहां पर जोड़ देंगे इससे थोड़ी सी हाइट पर जाएगी क्योंकि हमें थोड़ा सा उसी के बराबर उसे थोड़ा बहुत कम मतलब दो इंच कम लेंगे भी इसको उठा के ऐसे रख लेंगे कौने पर अब इसको भी हमने कट कर दिया है अब इस कपड़े को देख लीजिए ये दो फोल्ड में किया और ऐसे तिकोना कर दिया ठीक है इसको इसी तरीके से करना है आपको ऐसे करने के बाद अब अपने जो हमारा अस्तर है उसका सिर्फ कमर वाला हिस्से का मेजरमेंट लेना है बाकी का हम लंबाई में इससे करीबन दो इंच जादा लेंगे तो यह यहां से लेने के बाद यहां से हमने इतना ले लिया है अब इससे हम थोड़ा सा बड़ा कट कर निसान लगा देंगे तो यह देखिए यह हमने पूरा कट कर लिया निसान लगा के इसको एक सरकल बना लिया था बागी के फैबरिक को बचाएंगे अभी टॉप पार्ट निगलेगा उसमें से यह हो गई हमारे दो पार्ट यह देखिए आगे और पीछे के इनको भी हम अलग-अलग कर देंगे तो यहां से अब जो हमारा बचा था नीचे से कपड़ा इसमें से हम अपने जो हमारे टॉप पार्ट है उसकी कटिंग कर लेंगे जितना भी फैबरिक बचा है अगर आपको अच्छे गेर का फ्रॉक चाहिए तो बच्ची चाहे तीन साल की है चाहे साथ साल की आप दो मीटर ही कपड़ा लें ताकि अच्छा गेर आए अब यहाँ से हम इसको सिलेंगे तो सिलने के लिए पहले आस्तर को रखेंगे ऐसे उल्टा करके और अपने इस टॉप पार्ट को इसके नैट को इसके उपर रखे और कमर से लेके हम पूरे आर्म होल से और जहां से फिटिंग की सिलाई लगेगी वहां तक इसे पूरा सिल ज्यादा सिलाई मतलब कपड़ा दवाना नहीं है थोड़ा थोड़ा कपड़ा दवाते हुए अब इस नेट को भी कट कर देंगे क्योंकि हमने ये नेट में गला कट नहीं किया था अब इसको सीधा कर देंगे और सिर्फ मैंने नीचे वाला पार्ट छोड़ा है जहां से हम अपने टॉप पार्ट को अटैज करेंगे अब यहांसे कि बाइगा मतलब आगी वाले पढ़े में पीछ वाले में भी आएगा तो इन दोनों जॉयंट को ऐसे ही से लें जहां से पूरे और यहां से बिसंद की आप कर दें तहलें मोड गों कुछ बांधो कि यहां पर दोंगे अपको यहां कि नहीं है तुप कर लिए तो जनने फी अ नेट को मोड लिया है अब इसका कमर वाला हिस्सा लेंगे और इन दोनों को आपस में जोड़ देंगे बस यहां से यही जोड़ना है अगर कोई मोटीव अगर आय तो उसको निकाल देना है ताकि सुई न तूटे अब यहां से हम इसी तरीके से इसको कम्प्लीट करते हुए स मैंने इतना कर दिया है अब ही मैं क्या करूंगी इसके साथ इस टॉप पार्ट को अटाइच कर दूँगी यह देखिए और इसके साइड में सिलाई नहीं लगानी है आपको सिर्फ आपको जो उपर का टॉप पार्ट का हिस्सा है जहां पर जुड़ेगा वहीं तक लगानी है तो यह मोती वगरा हटाते हुए लगानी है क्योंकि फिर अगर इसके उपर सुई आ गई तो टूट जाएगी इसलिए कोई भी मोती आ गया आए तो इसको हटा देना है यह हो गया है और अब ही हम क्या करेंगे कि अब यह बैक पार्ट है हमारा तो हम बैक पार्ट को भी स इम सिलने के बाद अब फ्रंट के गले में हम यह पतली लेस लगा देंगे इस तरीके से और इसको कट कर देंगे अब ये हो गई है अब हम इसके हिस्से में ये इस तरीके से सिलाई लगा देंगे अब दोनों को रखने के बाद अब हम इनका सोल्डर जोड लेते हैं आगे और पीछे के परदे को हमने बराबर करके रख लिया है और आप चाहिए तो इसमें जिप भी लगा सकती है लेकिन अब गला मेरा बढ़ा हो गया है तो मुस्से जरुत नहीं है मतलब कि मैंने थोड़ा सा और बढ़ा लिया था पीछे का गला जैसे मैंने डेड लिया था तो मैंने उसे तीन ही कर लिया है तो यहां से इसको डॉबल करके हम सिल देंगे सोल्डर को भी अच्छे से बरावर करके अब यह हमने इसके लिए बेल्ट बना दी है तो बेल्ट को हमने तीन इंचो डा लिया था और उसको सिल के हमने डेर्ड इंस का कर लिया है और दोनों बेल्ट हमें ऐसी ही बना के बस सीधी कर लेनी है अब इसमें फिटिंग की सिलाई लगा देंगे और फिर नीचे तक लगाने के बाद और इसको बिलकुल जहां से हमने इस चोली को जोड़ा है इनकी टॉप पार्ट को वहां तक इससे सिलते हुए और नीचे तक इससे पूरा सिल देंगे चारों को मिला के आपस में तरीके से तो ऐसी ही आप भी अपनी बेवे के लिए फ्रॉक बना सकती हैं दोनों साइड से से सेम सिलाई लगा लूँगी मैं ऐसे ही तो यह देखिए यह हमारा फ्रॉक बन के तैयार है मैंने इसे लाई लगा लिए फ्रंट में मैंने लेश लगा दिये गली पे लेश है इतना उचा रहेगा स्तर अच्छा लगे तो जबी बताईएगा मैं निवाद आप सभी का